हाय दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ free fire में आप करेक्टर kaise change कर सकते हैं और चेंज करने के साथ आप एक नया ckaracter kaise पैसे में खरीद सकते हैं। आज मैं इसी के बारे में बताने वाला हूँ। और इससे पहले अनिल टेक के चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को subscribe करना, बेल आइकन घंटी को प्रेस करना, जिससे आने वाला हर नोटिफिकेशन आपके पास आता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें ckaracter change करने के लिए करेक्टर के ऑप्शन पर जाना है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पास आप देख सकते हैं, यहाँ पास लिखा हुआ है चेंज। तो इसके बाद हमें कर देना है चेंज पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे पास जो भी करेक्टर होगा ये हमारे सामने आ जाता है। देख सकते हैं हमारे पास चार करेक्टर है, तो यहाँ से मैं कोई भी एक करेक्टर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरे पास चार करेक्टर है और नीचे तरफ आप देख सकते हैं इसमें सभी करेक्टर में लॉक लगा हुआ है। तो सबसे पहले मैं अपने फर्स्ट वाला करेक्टर में क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा, तो मैं क्लिक कर दिया हूँ और ये थोड़ा सा लोडिंग हो रहा है। आप देख सकते हैं करेक्टर आ गए हैं। इसके बाद करेक्टर चेंज हो गए हैं, आप देख सकते हैं। और ऊपर तरफ आप देख सकते हैं कट का निशान है, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद करेक्टर चेंज हो गए हैं, आप देख सकते हैं। अब इसके बाद आपको नया करेक्टर kaise ख़रीदना है। ऊपर तरफ आप कॉइन देख रहे हैं, मेरे पास कॉइन है तो इस कॉइन से मैं खरीद सकता हूँ। तो करेक्टर पर फिर से जाना पड़ेगा, क्लिक कर देता हूँ इस पर। इसके बाद मैं चेंज के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद मैं थोड़ा सा लोडिंग लेगा, इसके बाद आ जाएगा। आप देख सकते हैं लोडिंग होकर आ गए हैं और मेरे पास चार करेक्टर है। ऊपर तरफ स्क्रॉल कर दिया हूँ, आप देख सकते हैं। तो यहाँ से मैं कोई भी लॉक पर क्लिक कर देता हूँ, तो इसमें मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ से क्लिक कर दिया हूँ। अब इसे ख़रीदना है मेरे को, तो इसके बाद ऑप्शन पर जाना है, तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। पर मैं क्लिक कर दिया हूँ और इसके बाद थोड़ा सा लोडिंग लेगा। आप देख सकते हैं लोडिंग ले रहा है। तो यहाँ बहुत सारा करेक्टर आ जाएगा मेरे सामने। ये डायमंड में भी है, आप देख सकते हैं, और कॉइन में भी है। तो मुझे कॉइन में ख़रीदना है, तो यहाँ से मैं देख लेता हूँ कितने सारा कॉइन में है और डायमंड में। तो डायमंड में बहुत सारा है, लेकिन मुझे कॉइन में ख़रीदना है। तो कॉइन में ख़रीदने के लिए नीचे तरफ ऊपर तरफ स्क्रॉल कर देता हूँ और बहुत सारा ऐसे डायमंड और कॉइन भी दिया हुआ है। तो कम से कम कॉइन होना चाहिए इसके लिए दो हज़ार, आप देख सकते हैं। और मेरे पास है तीन हज़ार से ऊपर है, तो इसी पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो मैं इस पर क्लिक कर दिया हूँ, आप देख सकते हैं क्लिक कर दिया हूँ। इसके बाद आपको बोल रहा है कि तो यहाँ पास दो ऑप्शन है, कॉइन और डायमंड। तो मैं कॉइन में क्लिक कर दिया हूँ और यहाँ से मैं ओके कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ से जो करेक्टर है ये चेंज हो गया है। इसके बाद मैं कट कर लेता हूँ यहाँ से और फिर से बैक आ जाता हूँ। ऊपर तरफ कट का निशान यहाँ पर फिर से मैं कट कर लेता हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं करेक्टर आ गया है और ऊपर तरफ जो कॉइन था ये घट गया है। तो कॉइन में मैं करेक्टर खरीद लिया हूँ। और इसी प्रकार मेरा video achha lage तो like subscribe शेयर जरूर करना दोस्तों, और अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और मेरे पास पाँच करेक्टर हो गए हैं, आप देख सकते हैं। ऐसी कर कर आप नया नया करेक्टर खरीद सकते हैं।